कि अदिवासी नहीं जात्री प्रमाण बत्रन नहीं मिल ल्या है बच्चों को ठीक है नहीं मिल ल्या है बिल्कुल और उन्यों नहीं मिल रहा है क्या बचा परदान मंतरी आवाज यजरा में जितने सारे मकान लगे तो कई सारे लोगों को आज तक नहीं मिले हैं वोट लेने की टाइम पर आते हैं अच्छी बाते हैं एक दिन आज चोड़के आते हैं और हमको पांच साल तक आज चोड़ाते हैं आप देख रहे हैं देश लाइव, देश्टी आवाज कि हम कितने पड़े लिखे हैं, कितने समुदाई में हैं, वो सब बताना चाहते हैं, और हम कितना अखेटे रह सकते हैं, एक ता हमारी न्यारा है, हमारा जो विपक्षी पार्टियां, कॉंग्रेस पार्टी, सब जो कह रहें के जाद, बिरादरी, जितना है सबका गिंती होनी चाहिए, सैंसेस की, वो आप कह रहें, कास्ट बेजी सैंसेस होनी है नहीं, वो राज की अपक्स के हमारे कोई लेना देना नहीं है हाँ, हमारा समूदाय बड़ा है, और एमदाबाद में आशावल भिल राजा था, और उनके हम वन्स है, और हम रे रहे हैं और हम बताना चाहते हैं, कि अभी भी एमदाबाद में आदिवासी भिल रहते हैं, वो इतनी सारी, कितनी तीन किलो मिटर की लंबी रेली है उसमें हम बताना चाहते हैं कि आसावल बिल एक बार एमदाबाद आसावल नगर था तो वो आसावल नगर आज एमदाबाद बन गया है और एमदाबाद में हम भी आज उनके वन्स अभी भी रह रहे है कोई कहता है और मैं भी यह मांता हूँ कि अहमदाबाद शहर बसाया था आप कहते है आशावल नगर था तो क्या आ था सावल नगर था वो पहले बहुत प्राचिन बात है जो ये एमदाबाद अमद सा बात्सा भी नहीं था तब तक आसावल उन्होंने अपनी तीर कामटे से अपना राज्य समाला था जब यूद होता था वो तीर कामटे से अपना यूद चलाते थे और अपना राज्य को समालते थे आज उनके वन्स आज बड़ी बड़ी आर्गाद में है और वो दिखाई देते आप तो आपकी मांगे क्या किया है सरकार अरे मांगे तो क्या है का सर्टिफिकेट का प्रोब्लम है जो केंदरे सरकार से अभी भी जोड़ा वन्चीत रहे गया है मोदी जी तो कहते हैं वो तो आदिवासी, गरीब, दलीट सबके लिए अच्छा काम कर रहे हैं हाँ कर रहे हैं लेकिन जो ऐसे एक 50 साल का पुरावा बांग रहे है जो जिसके पास नहीं है उसके बहुत तकलिफ पड़ती है बराबर झें युनो ने जहिर किया है तो आज रेली नहीं महा रिला है सरकार का ये कहना है सरकार के हदिकारading का ये कहना है कि एहमदाबाद में ड्राइबर लोग हैं नहीं तो हमने बता दिया आज कितने वंदाबाद में अदिवाद में रहते हैं तो यह अज बुरूब कर दिया हमने कि आदिवाद में है अम्दाबाद में मिल दहワ हैं थी करें न हुदि को ठीक है। नहीं मिल दहा है विल्कुल, और उन्हों दहीं मिल रहा आऄ रहे टानी सो पचास का बुरावा मांगते Fox, 1950 के जबके यहां महानगर पालिका की स्तापना 1956 में हुई थी और 1950 के पहले का पुरूप मांग रहे हैं और बोले आप पुरूप दो बाद में हम आपको जाती प्रमाण पत्र देंगे हमारे बच्चे अभी पढ़ते हैं पढ़ाई में बहुत परेसान होते हैं और जिन जिन लोग कंस के लिए बच्चों को हैल्प मुडब जो भी कॉलर सिंफ मिलती हैं अधिए को जादा लोग साले किन मोधी जी यह कहते हैं कि मैं तो taking मेरा तो एक ही मानना है कि जिसका बलड रिलेशन जिसका बाप का देदा की जमीनों का मामला बहुत चलता है क्या दानी को दे दी, अमीरों को दे दी जमीन तो आधिवासियों से उनकी जमीन, जंगल सब छीना जा रहा है ये भी कही सारे सावाल है ये भी बहुत सारे सावाल है गुजराद में अभी है नरमदा को लेकर आज भी कई लोग ऐसे हैं जो बैठे हुए हैं आदिवासी ट्राइबलों को कई सारी जगह अरब कर ली है और उनमें बोले आदिवासी का विकास हुआ हो तो खुद की जमीन भी चली गई अभी तो और वहां पे रोजी रोटी भी लोगों को नहीं मिल रही है अब यह हुआ कि आदिवासी की जमीने चील ली गई और अब प्रदान मंत्री आवास चुद्णा में जब मकान देने की बारी आती तो आदिवासी ट्राइबल सर्टी लाओ अच्छा ट्राइबल सर्टी हमारे पास कई कई लोगों का पास है नहीं और जिसके पास है दिया है और प्रदान मंत्री आवास चुद्णा में जितने सारे मकान लगे है तो कई सारे लोगों को आज तक नहीं मिले है लेकिन ये भी एक मोदी पर आरोप लगता है प्रदान मंत्री पर कि दलितों के लिए काम करने के बज़ाए उनके विकास करने के बज़ाए शाहीं साहिब का विरोत करते हैं हम केवननननने किवल इतना कहना चाहते हैं कि यहां पर ड्राइबल लोग है और आसाबील नगरी यह जो आसवल जहां हम लोग एकटे हुए कि आसाबील ने य глазा यह सहर बसाया है अदिए थाए तेरा सो सो पच्पं तो यह पूरा हित्या से आसावल नगरी का और ये लोग कहते हैं कि या ट्राइबल है यह नहीं यह 18,56 से आदिवासी वस्वाट कर रहे हैं यह आप मानते हैं जी आप क्या कहेंगे यही बात है यही बात भाई ने बताईए आप में किसी से पूछ रहता है उन्होंने कहा कि जाती कत्र जन गणना होनी चाहिए कि पता चले कौन जाती का कितना है आदिवासी कितना है कम से कम आज 10 लाख है अंदा बात में अच्छा आज 10 लाख है ज्यादा होगा हभी क्या है में मुद्धा क्या है कि हमको एस्टी का दाखला नहीं मिलता है 1150 का पूरावार रखो तो मिले अभी क्या है देश अपना आज़ाद कभी हुआ किस बात में तो बेटे को मिलना चाहिए, बापका ये बड़े भाई का ये को चोटे बाई को ये अमारी मंगे बस और हमको कुछ नहीं चाहिए ये हैं आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में अगर ये सरकार बैट के निर्णा नहीं लेगी, कि ट्राइबल सर्टी जो मिल रहे हैं, वो हमको नहीं मिलेगी, लोई की सगाई पे हम ऐसा नहीं कहते हैं कि कोई भी आवे ट्राइबल और उसको खाली ट्राइबल बोले और दाखला दे तो ऐसा नहीं, आप तपास करो, तपास करके दो उसको, और उसमें कोई गलत है तो उसको दुर करो, जितने भी सारे कमबाण हुए हैं आदीवासी सर्टी में, तो यह आप जानते हो, किस ने किया, कोई आम आम जन्ता ने दो किया नहीं, ना ट्राइबल ने किया खिशिए नीं, ठीक हैने, जोड़के आते हैं और हमको पांच साल तक जोड़ाते हैं और कुछ नहीं है गुजरात में हम तो एक ही बात करते हैं कि ब्लड की सिगाई लुई की सगाई के अंदर बापका हुए तर बेटे को मिलना चाहिए हमारे बच्चे पाड़ सके हैं मेरा जर्म है मैंने बीटिस कावर्मेंट भी यह लोग कोई जाती दाखना हमारे समाथ को तुछ समझते हैं बिलकुल तुछ समझते हैं कि यह कंजोर इंसान है आज जोड़के बैठ जाएगे लेकिन अब बैठेंगे नहीं मेरे 85 साल की उमर है आपके उमर 85 साल की लिए अब लड़ना आए तो 85 साल तक क्यों बैठे रहे लड़े होते तो यह आज नहीं खड़े होना पड़ता फिर कट कर दिया इनों है कब सब्सक्राइब कितने साल हो गवर्मेंट ने वहार किसने इन कितने साल से कट किया है बन किया लग मगागा अगया तो यही है कहना है कि बलड की लूई की सगाई रखो बापका है तो बेटे को मिलना चाहिए बस और बस यही हमारी मांगे कि जब जो जातीकर सर्टिफिकर्ट जो बनाने जाते हैं तो वहाँ पर पुराने पुराने ऐसे सर्टिफिकर्ट रसे से दाखले आपके दादा का या आपकी चाचा का या आपके बड़े अबा का वो सब चीजें मांगी जाती है जो लोगों के पास में नहीं होती है तो यह सवाल है यहाँ पर यह जितने भी आदिवासी लोगे इनका भी यह कहना है कि इनकी जमीने छील ली गई और जब इनको प्रधामंतरी आवास के तहट मकान देने की जब बारी आई तो सरकार ने इनसे कई सारे सर्टिविकर्ट्स कई सारे डाकिमेंट्स मांगे जो इनके पास में नहीं है खास एक और बात है कि लोगों का यह कहना है कि अगर हमारे पिता आदिवासी अगर उनके पास में सर्टिविकर्ट था उनका तो उनके खुन को उनके बेटे को भी आदिवासी माना जाए और उसको सर्टिफिकर्ट दिया जाए